niraj chopra, चोट से चोटी पर। ये कहानी niraj chopra की चोट से चोटी तक पहुँचने का सफ़र है। उनकी कहानी हम सफलता हम सबको मुसीबत से लड़कर कुछ दिखाने का जज्बा पैदा करती है। अपने चोट के कारण जेवलिन थ्रोअर niraj chopra 2018 से जनवरी से सितंबर 2018 तक सारे प्रतियोगिताओं से दूर रहे। सितंबर 2018 में All India Inter Services Athletics Championship में फिर से मैदान पर लौटे। niraj chopra न केवल मैदान पर लौटे बल्कि तिरासी पॉइंट नब्बे मीटर भाला फेंक कर अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। यह पहला मौका था जब niraj chopra मैदान से इतना ज़्यादा पहले ज़्यादा समय के लिए दूर रहे थे, लेकिन उनके इस प्रदर्शन ने उनके अंदर फिर से एक नया आत्मविश्वास जगा दिया। 83.90 मीटर भाला फेंकने के साथ ही Athletics Federation of India AFI ने ये घोषित कर दिया कि niraj chopra World Athletics Championship में अपना स्थान पक्का कर लिए हैं। हालाँकि उनके दाएँ कोहनी का सर्जरी कुछ महीने पहले मई में हुआ था, लेकिन niraj chopra World Athletics Championship में जाने के लिए काफ़ी उतावले थे। लेकिन जैसा हम चाहते थे वैसा सब कुछ हमारे साथ घटित नहीं होता है। niraj chopra के साथ भी वही हुआ। उनके कोच और फेडरेशन ने इस प्रतिस्पर्धा से खुद को अलग करने के लिए सलाह दिया और चोट को पूरी तरह से ठीक होने के लिए प्रतियोगिता से दूर रहने को बोला। niraj chopra इस वर्ल्ड चैंपियनशिप का सपना कई सालों से देख रहे थे और वह इसके लिए काफ़ी मेहनत भी कर रहे थे। शारीरिक और मानसिक रूप से वह इस चैंपियनशिप के लिए तैयार थे, लेकिन उनके एक चोट ने उनके सपने को चकनाचूर कर दिया। ओलंपिक 2020 होने में एक साल और कुछ महीने रह गए थे। ओलंपिक से एक साल पहले ये सर्जरी niraj chopra के मनोबल, आत्मविश्वास को भी चोट पहुँचा रही थी। 2018 में niraj chopra ने कई कीर्तिमान हासिल करने के साथ साथ कॉमनवेल्थ और एशियन गेम्स में गोल्ड मेडल जीता था और लगातार उनके प्रदर्शन में निखार आता जा रहा था। 88.06 मीटर का भाला फेंक नेशनल रिकॉर्ड अपने नाम किया था। कोहनी की सर्जरी के बाद वो अपने पुराने रिकॉर्ड के आसपास भी नहीं थे। नवंबर 2018 में स्थिति सुधारने के बजाय और बदतर हो गई। niraj chopra को अपनी कोहनी के पास जोड़ में दर्द महसूस होने लगा और एक जेवलिन थ्रो के लिए इससे बुरा कुछ हो ही नहीं सकता। दर्द होने के बावजूद niraj chopra ने अपना अभ्यास नहीं छोड़ा और वह लगातार भाला फेंकने के अभ्यास करते रहे, लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था और अप्रैल में उनकी कोहनी में इतना दर्द होने लगा कि वह भाला उठ भी नहीं पा रहे थे।
उनकी कोहनी का एक्सरे किया गया और एक्सरे में कोहनी का कुछ भाग बहुत ही क्षतिग्रस्त दिखा। उन्हें एक और सर्जरी के लिए जाना पड़ा। मई में उनके कोहनी का सर्जरी हुआ। सर्जरी के बाद niraj chopra के भयावह दिनों की शुरुआत हुई। उन्हें सख्त हिदायत दी गई कि वह कोई भी अभ्यास न करें, वह और अपनी कोहनी पर ज़्यादा दबाव न डालें। niraj chopra काफ़ी अकेले हो गए थे। वह अपनी इन भयावह दिनों को पहले मुंबई फिर कर्नाटक जाकर बिताए। इन दिनों वह अपने कोच से भी दूर थे। हाथ के ज़्यादा इस्तेमाल पर भी रोक था, लेकिन niraj chopra हारने वाले शख्स में से नहीं थे। उन्होंने साइकिलिंग शुरू की और वह अपने शरीर के निचले हिस्से को ट्रेन करना शुरू किया। हर दिन एक नया टारगेट सेट करते थे और हर दिन वह पिछले दिन से बेहतर करने की कोशिश करते थे। इस दौरान वह काफ़ी हताश भी हुए, लेकिन उन्हें पता था कि चोट खिलाड़ी के जीवन का एक अहम हिस्सा है और वह बुरे वक्त की तरह जल्दी बीत जाएगा और वह फील्ड पर दोबारा उतर सकेंगे। उन्हें वर्ल्ड चैंपियनशिप में भाग न लेने का मलाल तो था, लेकिन वह इसका गुस्सा अगले साल होने वाले ओलंपिक में निकालना चाहते थे। कुछ ही दिनों बाद वह धीरे धीरे अपने हाथों से गति प्रारंभ करना शुरू किए और भाला फेंकने का अभ्यास भी शुरू किया। niraj chopra अपने आप से एक वादा किए हैं कि वो ओलंपिक के लिए वर्ल्ड चैंपियनशिप से भी ज़्यादा मेहनत करेंगे और ओलंपिक में पक्का मेडल जीत कर लाएंगे। अक्टूबर 2019 में नीरज को लगा कि अब वो रांची में होने वाले राष्ट्रीय भाला फेंक प्रतियोगिता में भाग ले पाएंगे, लेकिन फिर से फेडरेशन और कोच ने इस प्रतियोगिता अपने प्रतियोगिता से अपने आप को अलग करने के लिए बोला। उनका मानना था कि अभी भी घाव पूरी तरह से भरा नहीं है और टूर्नामेंट में अधिक दूरी प्राप्त करने के लिए चक्कर में वो अपने आप को फिर से चोटिल कर लेंगे। niraj chopra, जो कि एक साल तक प्रतियोगिता से दूर रहे थे, अपने पुराने घाव को फिर से उभरना उभारना नहीं चाहते थे। niraj chopra इस प्रतियोगिता से भी अपने नाम वापस ले लिए और अपना अभ्यास शुरू कर रखे शुरू रखे और पूरी तरह से फिट होने का इंतजार करने लगे। वह अभ्यास में ही बयासी से तिरासी मीटर तक भाला फेंकने लगे। वो पहले से अब ज़्यादा फिट महसूस करने लगे और उन्होंने भाला फेंकने के लिए अपनी पुरानी तकनीक को भी थोड़ा परिवर्तित किया। आखिरकार नवंबर में वह घड़ी आ गया जिसके लिए niraj chopra ने साल भर से ऊपर इंतजार किया था। नवंबर में साउथ अफ्रीका में आयोजित A C and W league league में niraj chopra ने भाग लिया और ओलंपिक क्वालिफिकेशन के 85 मीटर के बाधा को पार करते हुए 87.86 मीटर लंबा भाला फेंक ओलंपिक में अपना स्थान पक्का किया।
डेढ़ साल बाद किसी प्रतियोगिता में भाग लेने और ओलंपिक के लिए क्वालिफाई कर जाना niraj chopra के लिए अपने आप में एक उपलब्धि था। ओलंपिक में क्वालिफाई कर जाने के बाद उनके पास अभी भी अभ्यास करने के लिए लगभग सात महीने थे। niraj chopra ओलंपिक के लिए जी जान लगा चुके थे, लेकिन कौन जानता था कि कोरोना महामारी पूरी दुनिया में फैल जाएगी और पूरी दुनिया के अधिकतर लोग अपने ही घरों में बंद हो जाएंगे। जिस समय हम लोग अपने घरों में बंद इस महामारी के आगे असहाय महसूस कर रहे थे, niraj chopra अपने शारीरिक और मानसिक दोनों अभ्यास पर ध्यान दे रहे थे। वो इस महामारी से फैले नकारात्मक से बचने के लिए समाचार और सोशल मीडिया से कुछ हद तक दूरी बना लिए थे। वो पहले से काफ़ी अच्छा प्रदर्शन कर रहे थे। उनके अंदर एक अभी भी टीस था कि वह दुनिया के अच्छे खिलाड़ियों के बीच अपना यही प्रदर्शन दोहरा सकें और वो ये देख सकें कि प्रतियोगिता का दबाव सहने में कितना सक्षम है। साल भर बीत गया, वो किसी बड़े टूर्नामेंट में भाग नहीं लिए थे। ओलंपिक का भी घोषणा हो चुका था, उन्हें अगस्त में ओलंपिक में भाग लेना था। वह सब कुछ पुराना भूल ओलंपिक की तैयारी में जुट गई। ओलंपिक से पहले उन्होंने कुछ प्रतियोगिताओं में भाग लिया। ओलंपिक के लिए एक साल से अधिक ज़्यादा समय मिलने मिलने के कारण वो बिल्कुल पूरी तरह फिट थे और अपने व्यक्तित्व और बीते समय में अपने चोट को भरने के लिए बिताए हुए वक्त के कारण वह मानसिक रूप से भी बहुत मजबूत थे। ओलंपिक से पहले कुछ हुए प्रतियोगिताओं में उन्होंने काफ़ी अच्छा किया था। उन्हें एक बात समझ आ गई थी कि कोरोना महामारी में केवल उन्हें ही नहीं बल्कि बहुत सारे खिलाड़ियों के प्रदर्शन पर असर डाला था। वो हर दिन बेहतर करते जा रहे थे और वह समझ गए थे कि उन्हें केवल यही प्रदर्शन ओलंपिक में भी दोहराना है। ओलंपिक क्वालिफिकेशन राउंड में 86.65 मीटर भाला फेंक वो पहले स्थान पर रहे। क्वालिफिकेशन राउंड में कई नामी खिलाड़ी बाहर हो गए थे। niraj chopra मेडल के काफ़ी बड़े दावेदार माने जा रहे थे, लेकिन गोल्ड मेडल के लिए उन्हें अभी और अच्छा करना पड़ेगा। सात अगस्त का वह दिन जब करोड़ों भारतीय प्रशंसक साढ़े चार बजे अपने टेलीविज़न सेट के सामने बैठे हुए थे। अपने पहले ही थ्रो में जब niraj chopra ने 86 मीटर का टारगेट छुआ तो करोड़ों भारतीयों को एक मेडल की उम्मीद जग चुकी थी और अगले राउंड में उन्होंने इसको बेहतर करते हुए 87.58 मीटर का भाला फेंका। हर राउंड के साथ भारतीय दर्शकों के दिल की धड़कन भी तेज होती जा रही थी। अंतिम राउंड शुरू हुआ, लेकिन कोई भी niraj chopra के दूरी को पार नहीं कर पाया और इसी के साथ भारत ने पहली बार एथलेटिक्स में गोल्ड मेडल जीता।
भारत ने दूसरा व्यक्तिगत स्वर्ण व्यक्तिगत स्वर्ण पदक जीता। पूरे देश में एक खुशी की लहर दौड़ गई। niraj chopra का ये सफ़र चोट से शुरू हुआ और उन्हें चोटी तक पहुंचाया। हर एक बाधा उन्हें मानसिक रूप से केवल मजबूत करते गई और उन्होंने करोड़ों भारतीयों का सीना गर्व से चौड़ा कर दिया। जीतने की ख्वाहिश सबकी होती है, लेकिन ज़रूरी यह है कि उस जीत के लिए परिश्रम करने की ख्वाहिश आप में हो।